ac का इस्तेमाल सबसे अधिक लोग गर्मी के मौसम में करते हैं। अप्रैल का महीना शुरू हो गया है। अभी से भारत के अलग अलग हिस्सों में भीषण गर्मी और हीट वेव का असर देखने को मिल रहा है। ऐसे मौसम में बाहर से आने के बाद शरीर को ठंडक की आवश्यकता होती है। लोग कूलर, पंखा और ac के नीचे बैठना पसंद करते हैं, जिसका सीधा असर हमारे हेल्थ पर ही पड़ता है। अधिकांश लोग ऐसे भी हैं जो पूरी गर्मी ac में ही रहते हैं, जिसके कारण उन्हें कई सारी शारीरिक परेशानियों का भी सामना करना पड़ता है। आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि ac में रहने से कौन-कौन सी बीमारियां हो सकती है। तो चलिए इस वीडियो में आगे जानते हैं, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। पहला है, शरीर में थकान हो सकती है। ac में रहना भला किसको पसंद नहीं होगा। गर्मी के मौसम में लोग घर हो या फिर ऑफिस, हर जगह ac में रहते हैं। हालांकि ac का बुरा असर भी हमारे हेल्थ पर ही पड़ता है। एक रिसर्च में पाया गया है कि जो लोग सबसे अधिक ac में रहते हैं उन्हें थकान के साथ-साथ हमेशा कमजोरी महसूस होती रहती है। इतना ही नहीं, ac में अधिक समय तक रहने से बदन दर्द की शिकायत भी हो सकती है। इसलिए कोशिश करें कि अधिक समय तक ac में ना ही रहे तो सेहत के लिए अच्छा रहेगा। दूसरा है, डिहाइड्रेशन की समस्याएं हो सकती है। ac में रहने वालों में सबसे अधिक डिहाइड्रेशन की समस्याएं देखने को मिलती है। यह एक गंभीर बीमारी है। ज़्यादा समय तक ac में रहने से हमारे शरीर की नमी कम हो जाती है, जिससे बॉडी डिहाइड्रेट होने लगती है और देखते ही देखते लोग डिहाइड्रेशन का शिकार हो जाते हैं। इसलिए कहा जाता है कि कम से कम ac में समय गुजारे। तीसरा है, खुजली की समस्याएं हो सकती है। ac में ज़्यादा देर तक रहने से खुजली की भी समस्याएं हो सकती है। दरअसल डिहाइड्रेशन के कारण त्वचा पर रूखापन होने लगता है और धीरे-धीरे यह खुजली में तब्दील हो जाता है। ऐसे में कोशिश करें कि ac में ना रहकर पंखा के नीचे इस साल गर्मी में अधिक से अधिक समय बिताएं। चौथा है, सिर दर्द की समस्याएं हो सकती है। ac में रहने वालों को सिर दर्द की समस्याएं हो सकती है, इसलिए क्योंकि एयर कंडीशन में कमरे का वातावरण शुष्क हो जाता है, जिसके कारण डिहाइड्रेशन की समस्याएं उत्पन्न हो जाती है और यह सिर दर्द की एक गंभीर समस्याएं पैदा हो जाती है। पांचवा है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स होने की संभावना रहती है। गर्मी शुरू होते ही लोग ac में समय गुजारते हैं। ऐसे में ac में ज़्यादा समय तक बिताने से रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स भी शुरू हो जाती है। इसमें खासकर नाक और गले में यह समस्याएं होती है। इसमें आमतौर पर नाक बंद हो जाता है, गला सूखने लगता है। बता दें कि रेस्पिरेटरी का मुख्य वजह ac यानी कि एयर कंडीशन की हवा जो सबसे अधिक ड्राई होती है, इसके कारण गले में सूखापन और जलन जैसी समस्याएं पैदा होने की सबसे अधिक संभावनाएं बनी रहती है। इसलिए कोशिश करें कि ac में ज़्यादा देर तक समय ना बिताएं।